हेलो दोस्तों, मैं Sharda Thanvi आज अपनी इस वीडियो में आप लोगों को पढ़ा रही हूँ कक्षा ट्वेल्थ की पूरक पुस्तक अंतराल, हिंदी की जो पुस्तक है उसका चैप्टर नंबर तीन बिस्कोहर की माटी, जिसके लेखक हैं विश्वनाथ त्रिपाठी। ये चैप्टर जो लिया गया है बिस्कोहर की माटी, विश्वनाथ त्रिपाठी की जो आत्मकथा लिखी हुई है उन्होंने नंगा तलाई का गांव, उस आत्मकथा में से लिया गया है। लेखक का गांव है बिस्कोहर, उसका पूरा वर्णन किया गया है इस पाठ में, उसकी प्राकृतिक सुषमा का, उसमें खिले फूलों का, वहाँ के बादलों का, वहाँ की गर्मी का, वहाँ की शीत ऋतु का जो प्रभाव लेखक के मन पर पड़ता है, जो वहाँ के लोग हैं उनके साथ का सानिध्य जो लेखक महसूस करता है, उस पाठ का पाठ पढ़ने की दृष्टि से अत्यंत रोचक है और बहुत अच्छा लगेगा। चलिए हम प्रारंभ करते हैं इस पाठ को पढ़ना। पूरब टोले के पोखर में कमल फूलते, यानी कि कमल खिलते। भोज में हिंदुओं के यहाँ भोजन कमल पत्र पर परोसा जाता। कमल पत्र को पुरइन कहते। कमल पत्र हैं उनको क्या कहते हैं? पुरइन कहते हैं। कमल के नाल को भसीण कहते। भसीण कमल के नाल को, जो कमल की नाल होती है उसको कहा जाता है भसीण। आसपास कोई बड़ा कमल तालाब था, लेवंडी का ताल। अकाल पड़ने पर लोग उसमें से भसीन यानी कि कमल ककड़ी, कमल नाल होती है, कमल का तना होता है, उसको कहते हैं भसीन। कमल ककड़ी खोदकर बड़े बड़े खांचों में सर पर लाद कर खाने के लिए ले जाते। कमल ककड़ी को सामान्यतः अभी भी गांव में नहीं खाया जाता। कमल का बीज, कमल गट्टा जरूर खाया जाता है। कमल से कहीं ज्यादा बाहर कोइया की थी। कोइया वही जल पुष्प है जिसे कुमुद कहते हैं। कोइया जल में खिलने वाला एक जल पुष्प है जिसे वास्तव में कहा जाता है कुमुद कहा जाता है। इसे कोकाबेली भी कहते हैं, इसके नाम है कुमुद है, कोकाबेली भी है। शरद में जहां भी गड्ढा और उसमें पानी होता है कोइया फूल उठती है। रेलवे लाइन के दोनों ओर प्राय गड्ढों में पानी भरा रहता है। अब आपके पास एक छोटा सा क्वेश्चन है, कोइया किसे कहा जाता है? तो कोइया वास्तव में क्या है? जल में खिलने वाला पुष्प है जिसे कुमुद भी कहते हैं और जिसे कोकाबेली भी कहा जाता है। और सर्द सर्दी की ऋतु में, शीत ऋतु में जहाँ पर भी खड्डा हो और वहाँ पर पानी अगर हो जाएगा, पानी भरा रहेगा तो वहाँ पर कोइया का फूल खिल जाएगा। गड्ढों में पानी भरा रहता है। आप उत्तर भारत में इसे प्राय सर्वत्र पाएंगे, यानी कि हर जगह। सर्वत्र का मतलब होता है हर जगह पाएंगे। विश्वनाथ बहुत दिनों समझते थे कि कोइया सिर्फ हमारे यहाँ का फूल है। विश्वनाथ यहाँ पर जो बोलचाल की भाषा में बोला गया विश्वनाथ, वास्तव में ये नाम है विश्वनाथ, सिर्फ हमारे यहाँ का फूल है। एक बार वैष्णो देवी दर्शनार्थ गए, यानी कि दर्शन करने गए जब वैष्णो देवी का देखा, यह पंजाब में भी रेलवे लाइन के दोनों तरफ खिला था। अनवरत निरंतर, अनवरत निरंतर मतलब लगातार।
शरद की चांदनी में सरोवरों में चांदनी का प्रतिबिंब और खिली हुई कोइया की पत्तियां एक हो जाती हैं। इसकी गंध को जो पसंद करता है वही जानता है कि वह क्या है। इन्हीं दिनों तालाबों में सिंघाड़ा आता है। सिंघाड़े के भी फूल होते हैं, उजले, और उनमें भी गंध होती है। विश्वनाथ को सिंगाड़े के फूलों से भरे हुए तालाब से गंध के साथ एक हल्की सी आवाज भी सुनाई देती है। वे घूम घूम कर तालाब से आते हुए गंध मिश्रित आवाज सुनते। सिंगाड़ा जब बतिया यानी कि छोटा दूध या होता है तब उसमें से वह गंध भी होती है। और शरद में भी हर सिंगार का शरद में ही हर सिंगार का फूल खिलता है। तो यहाँ पर देखिए जो लेखक है सारे आ, सब तरह के फूलों के बारे में बता रहा है कि शरद में, शरद ऋतु में, शरद ऋतु की बात हो रही है तो उस ऋतु में कौन कौन से फूल खिलते हैं। कोइया का फूल खिल गया है, सिंगाड़े का हो गया, अब आता है हमारे पास में हर सिंगार। हर सिंगार फूल खिलता है। पितरपक्ष, पितृपक्ष, पितरपक्ष मतलब पितृपक्ष में मालिन दाई घर के दरवाजे पर हर सिंगार की राशि रख जाती थी। पितृपक्ष मतलब श्राद्ध पक्ष। तो खड़ी खड़ी बोली हुई गांव की बोली में कुरई जात रही। बहुत ढेर सारे फूल मानो इकट्ठे ही अनायास उनके उनसे गिर पड़ते थे। कुरई कुरई देना है तो सकर्मक, लेकिन सहजता अकर्मक की है। गांव में ज्ञात अज्ञात वनस्पतियों, जल के विविध रूपों और मिट्टी के अनेक वर्णों, आकारों का एक ऐसा समस्त वातावरण था जो सजीव था। विश्वनाथ आदि बच्चे उसे छूते, पहचानते, उससे बतियाते थे। सभी चीजें प्रत्येक चीज में थीं और प्रत्येक सब में। आकाश भी अपने गांव का ही एक टोला लगता। चंदा मामा थे, उसमें एक बुढ़िया थी जो बच्चों की दादी सहेली थी। माँ आंचल में छिपाकर दूध पिलाती थी। बच्चे का माँ बच्चे का माँ का दूध पीना सिर्फ दूध पीना नहीं, माँ से बच्चे के सारे संबंधों का जीवन चरित्र होता है। बच्चा सुबकता है, रोता है, माँ को मारता है, माँ भी कभी कभी मारती है। बच्चा चिपटा रहता है, माँ चिपटाए रहती है। बच्चा माँ के पेट का स्पर्श गंध भोगता रहता है, पेट में अपनी जगह जैसे ढूंढता रहता है। विश्वनाथ ने एक बार जोर से काट लिया, माँ ने जोर से थप्पड़ मारा। फिर पास में बैठी नाउन ने कहा, दांत निकाले हैं, टीसत हैं। बच्चे दांत निकालते हैं तब हर चीज को दांत से यूं ही काटते हैं, वही टीसना है। चांदनी रात पर खटिया पर लेटी माँ बच्चे को दूध पिला रही है। बच्चा दूध ही नहीं चांदनी भी पी रहा है। चांदनी भी माँ जैसी ही पुलक स्नेह ममता दे रही है। माँ के अंक से लिपट कर, अंक मतलब यहाँ पर गोद आएगा, माँ के अंक से लिपट कर माँ का दूध पीना जड़ के चेतन होने यानी मानव जन्म लेने की सार्थकता है। पशु माताएं भी यह सुख देती पाती होंगी और पक्षी अंडज भी। यह विश्वनाथ यह विश्वनाथ ने बहुत बाद में देखा, समझा। दिलसाद गार्डन के डियर पार्क में सब बतखें होती थी। बतख अंडा देने को होती तो पानी छोड़कर जमीन पर आ जाती। इसके लिए एक सुरक्षित कांटेदार बाड़ा था। देखा एक बतख कई अंडों को से रही है, पंख फुलाए उन्हें छिपाए है, दुनिया से बचाए है। एक कौआ थोड़ी दूर ताक में। बतख की चोंच सख्त होती है, अंडों की खोल नाजुक। कुछ अंडे बतख माँ के डैनों से बाहर छिटक जाते। बतख उन्हें चोंच से इतनी सतर्कता, कोमलता से डैनों के अंदर फिर छुपा लेती कि बस आप देखते रहिए, कुछ कह नहीं सकते, इसे शेष सारद भी नहीं बयान कर सकते। और माँ की निगाह कौओं की कौए की ताक पर भी थी। कभी कभी वह अंडों को बड़ी सतर्कता से उलटती पलटती भी थी। किसने दी विश्वनाथ की माँ और बतख की माँ को इतनी ममता? जैसे पानी बहता है, हवा चलती है, वैसे ही माँ में बच्चे की ममता प्रकृति में ही सब कुछ है। जड़ चेतन में रूपांतरित होकर क्या क्या अंतर्बाह्य गढ़ता है, लीलाचारी होता है। गुरुवर हजारी प्रसाद द्विवेदी प्राय कहते हैं, क्या यह सब बिना किसी प्रयोजन के है, बिना किसी उद्देश्य के है? जो माँ की ममता बता रखी है बच्चे के प्रति और बच्चे का प्यार बता रखा है माँ के प्रति, वो सारा का सारा लेखक ने बहुत सुंदर भावों के साथ अभिव्यक्त किया है। होगा कोई महान निहित उद्देश्य प्रयोजन, लेकिन अभी तो बुरा ब्लेशियर ने इराक फतेह किया है। कहाँ माँ के बच्चे को दूध पिलाना, कहाँ बतख का अंडा सेना। विश्वनाथ पर अत्याचार हो गया। जब वह दूध पीने वाले ही थे कि छोटा भाई आ गया। विश्वनाथ दूध कटाहा हो गए, उनका दूध कट गया, यानी कि छोटे भाई को भी दे दिया गया। माँ के दूध पर छोटे भाई का कब्जा हो गया। छोटा भाई हुमक हुमक कर अम्मा का दूध पीता और विश्वनाथ गाय का बेस्वाद दूध। कसेरिन दाई पड़ोस में रहती थी। विश्वनाथ को उन्होंने ही पाला पोसा। सुई की डोरी से बनी हुई कथरी सूजनी कहलाती है। साफ सफा सफ, साफ सफा सफ मतलब होता है बिल्कुल साफ सुथरा। कथरी मतलब होता है बिछौना, यानी कि कथरी सूजनी कहलाती है। सुई की डोरी से बनी हुई कथरी सूजनी कहलाती है। सुई की सुई में धागा पिरो करके जो दरी बिछा रखी होती है, दरी बना रखी होती है, बिछौना बनाया गया होता है, उसको कहते हैं कथरी। साफ सफा सफ सूजनी पर कसेरिन दाई के साथ लेटे तीन बरस के विश्वनाथ चांद को देखते रहते। लगता है उसे हाथ से छू रहे हैं, उसे खा रहे हैं, उससे बातें कर रहे हैं। वह दुख दुख करके चलता रहता, बादल में छिप जाता, फिर उसमें से निकल आता। इमली के छतनार पेड़ के अंतरालों से छनकर चांदनी के कितने टुकड़े बिखरते। शीशम की फुनगी को चांदनी कैसे चूमती। फूलों की बात हो रही थी, कमल कोइयां हर सिंगार की, लेकिन ये तो फूल हैं और फूल कहे जाते हैं। ऐसे कितने फूल थे जिनकी चर्चा फूलों के रूप में नहीं होती, और हैं वे असली फूल। तोरी, लौकी, भिंडी, भटक भटकटैया, इमली, अमरूद, कदम्ब, बैंगन, कोहड़ा, काशीफल, शरीफा, आम के और आम के बौर, कटहल, बेल, बेला, चमेली, जूही वाला बेला नहीं, अरहर, उड़द, चना, मसूर, मटर के फूल, सेमल के फूल, कदम के फूलों में पेड़ लबा लदबदा जाता। कृष्ण जी उसी पर झूलते थे। झूला पड़ा कदम्ब की डाली, नंदक नंद कदम आ, कदम ब, कदम बक तरुतर। क्या कदम्ब और भी देशों में होता है? मुझे तो लगता है कदम्ब का दुनिया भर में एक ही पेड़ है, बिस्कोहर के पंचू टोला में ताल के पास। सरसों के फूल का पीला सागर लहराता हुआ, खेतों में तेल तेल की गंध, जैसे हवा उसके अनेकों अनेक रूपों में तैर रही हो।
सरसों के अनवरत फूल खेत सौंदर्य को कितना पावन बना देते हैं। विश्वनाथ के गांव में एक फल और बहुत इफरात होता था। इफरात का मतलब है यहाँ पर अधिकता से, बहुत अधिकता से होता था। इफरात उर्दू का शब्द है, इफरात इफरात होता था यानी कि अधिकता से होता था। उसे भरभंडा कहते थे, उसे ही शायद सत्यानाशी भी कहते हैं। नाम चाहे जैसा हो, सुंदरता में उसका कोई जवाब नहीं। फूल पीली तितली जैसा, आंखें आने पर माँ उसका दूध आंखों में लगाती और दूबों के अनेक वर्णी छोटे छोटे फूल बचपन में इन सब इन सबको चखा है, सूंघा है, कानों में खोसा है। और देखिए, धान गेहूं जौ के भी फूल होते हैं। जीरे की शक्ल में भुट्टे का फूल, धान के खेत और भुट्टे की गंध जो नहीं जानता उसे कौन समझाए। फूल खिले खिले फूल, धान फूल, कोदो फूल, कुटकी फूल खिले, फूल खिले खिले फूल, गोभी फूल, परवल फूल, करेला लौकी खेकसा, मिर्ची फूल खिले, फूल खिले खिले फूल, खीरा फूल, तोरई फूल, महुआ फूल खिले, ऐसी हो बारिश खूब फूल खिले। घास पात से भरे मेड़ों पर, मैदानों में, तालो तालाब के भीटों पर, भीटे भीट कहते हैं <clears throat> टीले या डुहू, टीले या डुहू कहते हैं भीट भीटों भीटों पर, यानी कि टीले, जो धूल मिट्टी के टीले होते हैं उन पर, भीटों पर नाना प्रकार के सांप निकलते थे। सांप से डर तो लगता था, लेकिन वे प्राय मिलते दिखते थे। डोहड़ा और मजगिदवा विषहीन थे। ये दोनों ही सांपों की किस्म है। डोहड़ा को मारा नहीं जाता, उसे सांपों में वामन जाति का मानते थे। धामिन भी विषहीन है, लेकिन वह लंबी होती है। मुंह से कुछ पकड़कर पूंछ से मार दे तो अंग सड़ जाए। सबसे खतरनाक गोहुअन, जिसे हमारे गांव में फेंटारा कहते थे, और उतना ही खतरनाक घोड़ कढ़ाईच, जिसे काट लेने पर आदमी घोड़े की तरह हिनहिना कर मरे। फिर भटिया, जिसके दो मुंह होते हैं, आम पीपल केवड़े की झाड़ी में रहने वाले सांप बहुत खतरनाक। तो ये पैराग्राफ आया है बच्चों, जिसके अंदर सांपों की आपके पास में जनजातियां आ गई कि सांपों की कितनी प्रकार की गांव में मिलती थी और कितने प्रकार के सांपों को क्या क्या कहते थे। अजीब बात है, सांपों से भय भी लगता है और हर जगह अवचेतन में डर से ही सही उनकी प्रतीक्षा भी करते थे। छोटे छोटे पौधों के बीच में सरसराते हुए सांप को देखना भी भयानक रस हो सकता है। इसी तरह बिच्छू सांप के कांटे लोग बहुत कम बसते थे। बिच्छू काटने से दर्द बहुत होता था, कोई मरता नहीं था। फूलों की गंधों से सांप, महामारी, देवी चुड़ैल आदि का संबंध जोड़ा जाता था। गुड़हल का फूल देवी का फूल था। नीम के फूल और पत्ते चेचक में रोगी के पास रख दिए जाते। फूल बेर के भी होते हैं और उनकी गंध वन्य मादक होती है। बसंत में फूल आते हैं। बेर का फूल सूंघ कर बर्रे ततैया का डंक झड़ जाता है। तब उन्हें हाथ से पकड़ लेते, उन्हें जेब में भर लेते, उनकी कमर में धागा बांधकर लड़ाते।
खूब गर्मी चिलचिलाती पड़ती, घर में सबको सोता पाकर चुपके से निकल जाते। दोपहरिया का नाच देखते। गर्मी में कभी कभी लू लगने की घटनाएं सुनाई पड़ती। माँ लू से बचने के लिए धोती या कमीज से गांठ लगाकर प्याज बांध देती। लू लगने की दवा थी कच्चे आम का पना, भूनकर गुड़ या चीनी में उसका शरबत पीना, देह में लेपना, नहाना। कच्चे आम को भून या उबाल कर उससे सिर धोते थे। कच्चे आमों के झौर के झौर पेड़ पर लगे देखना। कच्चे आम की हरी गंध, पकने से पहले ही जामुन खाना, तोड़ना या गर्मी की बहार थी। कटहल गर्मी का फल और तरकारी भी है। वर्षा ऐसे सीधे एकाएक नहीं आती। तो ये हुई गर्मी की बात, उससे पहले शरद ऋतु की बात। शरद ऋतु में कौन कौन से फूल खिलते हैं, क्या किस प्रकार की गंध आती है फूलों में, उसकी बात हो गई। गर्मी के फूलों की बात हो गई, सांपों की बात हो गई। तो लेखक अपने लेखक ने जो जो अनुभव किया है, जो जो उसने देखा है गांव में, जो जो उसके आत्मकथा में लिखा हुआ है, उसका सबका वर्णन है। वर्षा ऐसे सीधे एकाएक नहीं आती थी। पहले बादल गिरते, गड़गड़ाहट होती, पूरा पूरा आकाश बादलों से ऐसा घिर जाता कि दिन में रात हो जाती। चढ़ा आसार, गगन घन गाजा, घन घन घमंड गरजत घन घोरा और कंपित जगम निर्विहंगम। वर्षा ऐसी ऋतु है जिसमें संगीत सबसे ज्यादा होता है, तबला, मृदंग और सितार का। जोश ने लिखा है, बजा रहा है सितार पानी। और वर्षा ऐसे नहीं आती हुई दिखलाई पड़ती है पड़ती थी मेरे घर की छत से, जैसे घोड़ों की कतार दूर से दौड़ी हुई चली आ रही हो। और पास और पास, अब नदी का पर बरसा, अब डेगहर पर, अब बड़की बगिया पर, अब पड़ोस घर में टप टप टप। आंधी चले तो टीन छप्पर उड़े, कई दिन लगातार बरसे तो दीवार घिरे, घर धंस के बढ़िया आवे। भीषण गर्मी के बाद बरसात में पुलकित कुत्ते, बकरी, मुर्गी, मुर्गे भौं भौं में में चू चू करते मगन बेमतलब इधर उधर भागे थिरके। पहली वर्षा में नहाने से दाद खाज फोड़ा फुंसी ठीक हो जाते हैं, लेकिन मछलियां कभी कभी उबस के मांझा यानी कि फेन लगने से मर भी जाती हैं। जब पहली बरसात आती है तो मछलियां उसमें अक्सर मर भी जाती हैं। राजा दशरथ राम के विरह में ऐसे व्याकुल, मांझा मनहु मीन कह व्यापा, जोंक केचुआ ग्वालिन जुगनू अन अग्निहवा बोका करकच्ची गोंजर आदि मच्छर डांसा आदि कीड़े मकोड़ों की बहुतायत, भूमि जीव संकुल रहे, किंतु नाना प्रकार के दूबों वनस्पतियों की नवहरित आभा की लहरों का क्या कहना, धोए धोए पातन की ही बात निराली है। फिर गंदगी कीचड़ बदबू की लदर बदर, बाढ़ आवे सिवान खेत खलिहान पानी से भर जाएं।
तो दिशा मैदान की भारी तकलीफ। जलावन की लकड़ी पहले ना इकट्ठा कर ली तो गीली लकड़ी, गीले कंडे से घर धुएं से भर जाए। बरसात के बाद बिस्कोहर की धरती, सिवान, आकाश, दिशाएं, तालाब, बूढ़ी राप्ती नदी निखर उठते थे। धान के पौधे झूमने लगते थे। भुट्टे, चरई, सनई के पौधे, कर, करेले, खीरे, कांकड़, भिंडी, तोरे के पौधे, फिर लताएं, शरद में फूल, तालाब के सवाल सेवार, उसमें नीला जल आकाश का प्रतिबिंब, नीले जल के कारण तालाब का जल आगाध लगता। स्नान करने से आत्मीय शीतलता और विशुद्धता की अनुभूति। तालाबों का नीला प्रसन्न जल विश्वनाथ को लगता अभी इसमें से कोई देवी देवता प्रकट होगा। खेतों में पानी देने के लिए छोटी छोटी नालियां बनाई जाती, उसे बरहा कहते थे। उसमें से जल सुरीला शब्द करता हुआ शाही शान से बहता हुआ बहता जैसे चांद चांदी की धारा रेंग रही हो, उस पर सूर्य की किरणें पड़ती। जाड़े की धूप और चैत की चांदनी में ज़्यादा फर्क नहीं होता। बरसात की भीगी चांदनी चमकती तो नहीं, लेकिन मधुर और शोभा के बाहर से दबी ज़्यादा होती है। वैसे ही बिस्कोहर की वह औरत। पहली बार उसे बढ़नी में एक रिश्तेदार के यहाँ देखा। विश्वनाथ की उम्र उससे काफी कम है, ताजुब नहीं दस बरस कम हो। विश्वनाथ दस से ज्यादा के नहीं थे। देखा तो लगा चांदनी रात में, बरसात की चांदनी रात में जूही की खुशबू आ रही है। बिस्कोहर में उन दिनों विश्वनाथ संतोषी भैया के घर बहुत जाते थे। उनके आंगन में जूही लगी थी, उसकी खुशबू प्राणों में बसी रहती थी। यों भी चांदनी में सफेद फूल ऐसे लगते हैं मानो पेड़ों लताओं पर चांदनी ही फूल के रूप में दिखाई पड़ रही हो। चांदनी भी प्रकृति, फूल भी प्रकृति और खुशबू भी प्रकृति। वह औरत विश्वनाथ को औरत के रूप में नहीं, जूही की लता बन गई, चांदनी के रूप में लगी जिसके फूलों की खुशबू आ रही थी। प्रकृति सजीव नारी बन गई थी और विश्वनाथ उसमें आकाश, चांदनी, सुगंधी सब देख रहे थे। वह बहुत दूर की चीज इतने नजदीक आ गई थी। सौंदर्य क्या होता है, तदाकार परिणति क्या होती है, जीवन की सार्थकता क्या होती है, यह सब बाद में सुना, समझा, सीखा, सब उसी के संदर्भ में। वह नारी मिली थी। विश्वनाथ आजीवन उससे शर्माते रहे। उसकी शादी बिस्कोहर में ही हुई। कई बार मिलने के बाद, बहुत हिम्मत बांधने के बाद उस नारी से अपनी भावना व्यक्त करने के लिए कहा, जे तुम्हें पाई जाई ते जरूरे बोराए जाई, जो तुम्हें पा जाएगा तब जरूर ही पागल हो जाएगा। दस ना दस साल छोटे थे लेखक स्वयं विश्वनाथ, लेकिन जब उन्होंने एक अपने से दस साल बड़ी औरत को देखा तो उसके उसकी रूप की छटा में इतने वो पागल से हो गए कि जब एक बार मौका मिला तो उनको कहा, उसको कहा कि अगर मैं तुम्हें पा लेता तो वास्तव में पागल हो जाता। जाई देव विश्वनाथ बाबू, उनसे तो हमार कबो ठीक से भोट भेंटो नहीं भई। विश्वनाथ मन ही मन मान ही नहीं सकते कि बिस्कोहर से अच्छा कोई गांव हो सकता है और बिस्कोहर से ज्यादा सुंदर कहीं की औरत हो सकती है। विश्वनाथ को अपनी माँ के पेट का रंग हल्दी मिलाकर बनाई गई पूड़ी का रंग लगता, गंध दूध की। पिता के कुर्ते को जरूर सूंघते, उसमें पसीने की बू बहुत अच्छी लगती। नारी शरीर से उन्हें बिस्कोहर की ही फसलों, वनस्पतियों की उटकट गंध आती है। तालाब की चिकनी मिट्टी की गंध, गेहूँ, भुट्टा, खीरा की गंध या पुआल की होती है। फूले हुए नीम की गंध को नारी शरीर या श्रृंगार से कभी नहीं जोड़ सकते। वह गंध मादक, गंभीर और असीमित की ओर ले जाने वाली होती है। संगीत, गंध, बच्चे विश्वनाथ के लिए सबसे बड़े सेतु हैं। काल इतिहास को पार करने के। बड़े गुलाम अली खां साहब ने एक पहाड़ी ठुमरी गाई है। अब तो आओ साजन, सुने अकेले में ये याद करें, इस ठुमरी को तो रुलाई आती है और वही औरत इसमें व्याकुल नजर आती है। अब प्राप्ति की कितनी और कैसी प्राप्तियां होती हैं, वह सफेद रंग की साड़ी पहने रहती है, घने काले केस संवारे हुए हैं, आंखों में पता नहीं कैसी आर्द्र व्यथा है। वह सिर्फ इंतजार करती है। आर्द्र होता है नमी, नमी को कहते हैं आर्द्र, मतलब आंखों में उसकी नमी सी रहती है और हमेशा एक व्यथा सी तैरती रहती है। वह सिर्फ इंतजार करती है। संगीत, नृत्य, मूर्ति, कविता, स्थापत्य, चित्र, गरज की हर कला के रूप में आस्वाद में वह मौजूद है। विश्वनाथ के लिए हर दुख सुख से, से जोड़ने की सेतु है। इस स्मृति के साथ मृत्यु का बोध अजीब तौर पर जड़ा जुड़ा हुआ है। तो ये आज हमने पाठ पढ़ा है बिस्कोहर की माटी, नंगा तलाई का गांव, आत्मकथा का अंश है। ये लेखक है विश्वनाथ त्रिपाठी। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज के लिए धन्यवाद, नमस्कार।